नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel KRISHIKA Online Classes में हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। साथियों, प्रेरणा पोर्टल पर एक नया अपडेट हो गया है और अब जो नया अपडेट आया है वो आया है अप्रैल 2021 से अगस्त 2021 तक का खाद्यान्न और धनराशि का विवरण भरने के लिए। जी हाँ, कोरोना काल के समय वो विद्यालय बंद रहे थे और खाद्यान्न और धनराशि वितरित की गई थी, उनके खातों में पैसा भेजा गया था और गल्ला पर्ची के द्वारा उनको गल्ला खाद्यान्न दिया गया। अब जो भी उसका उपभोग हुआ है, जैसे पूर्व में पहले भी हम सभी साथी पोर्टल पर अपलोड कर चुके हैं ये एक्सेल फाइल, और उसी तरीके से अब पुनः अप्रैल 21 से अगस्त 21 का खाद्यान्न और उसकी धनराशि का उपभोग हमें एक्सेल के रूप में, एक्सेल फॉर्मेट के रूप में अपलोड करना होगा। जी हाँ, वो एक्सेल फाइल हमें कहाँ मिलेगी, कैसे उसमें हम डाटा भरेंगे और वो कैसे अपलोड होगी, आज हम इसके बारे में आपको बताएंगे। आप हमारे वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा और ये पूरा वीडियो स्टेप टू स्टेप देखिएगा। साथियों, आगे अपने वीडियो बढ़ाने से पहले मैं अपने साथियों से कहना चाहूँगा कि आपका सहयोग ही मुझे बल देता है इस वीडियो के माध्यम से आपकी हेल्प करने का। जी हाँ, तो इसलिए ये बल हमें आपके सब्सक्राइब और शेयर से ही प्राप्त होते हैं। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा। यदि कोई आपको कोई समस्या है, कोई प्रॉब्लम है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। इसके अलावा भी मेरे आप हमें फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक, टेलीग्राम। तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। आइए शुरू करते हैं कि कैसे हम अप्रैल 2021 से अगस्त 2021 तक का खाद्यान्न अपलोड करेंगे। तो साथियों, आप देखते हैं जब आप प्रेरणा पोर्टल अपलोड यानी प्रेरणा पोर्टल लॉगिन करते हैं तो लॉगिन करने के साथ जो डैशबोर्ड है वो आपको ये दिखाई देता है। जी हाँ, इस डैशबोर्ड में ये नया अपडेट हुआ है, आप देख रहे हैं, ये देखिए लिखा हुआ है अप्रैल 2021 से अगस्त 2021 तक का खाद्यान्न और धनराशि का विवरण भरें। जी हाँ, आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक करना है।
जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आप पर क्लिक जैसे ही करेंगे तो उसके साम-, आपके सामने ये स्क्रीन आ जाएगी, ये फार्म खुल जाएगा, जिसमें सूचना सबसे पहले आप जब भी कोई काम करें सूचना ऊपर ज़रूर पढ़ लिया करें कि नंबर वन लिखा हुआ है कि एक्सेल अपलोड करते समय सभी फील्ड का डाटा देना अनिवार्य है। जी हाँ, अभी हम आपको बताएंगे जो एक्सेल फॉर्मेट, जो एक्सेल फाइल इसमें डाउनलोड करनी पड़ेगी पहले, तो उसमें जो कॉलम उसके खाली हैं उसको अनिवार्य रूप से भरना है, ये बात कही गई है। दूसरी बात है कि कृपया छात्र छात्रा की प्रवेश तिथि में वही दिनांक भरें जिस दिनांक को छात्र छात्रा ने विद्यालय में प्रवेश लिया है। जी हाँ, जब एडमिशन डेट है वही भरें। और एडमिशन डेट कैसे भरेंगे, D D M M Y Y Y में ही भरना है। यदि कंपोजिट विद्यालय मर्ज हुआ है तो कक्षा एक से पाँच देखेगी, और यूपीएस विथ यूपीएस मर्ज हुआ है तो कक्षा छः से आठ दिखेगी। यदि पीएस विथ यूपीएस मर्ज हुआ है तो कक्षा एक से आठ दिखेगी। तो इस तरीके से लिखा हुआ। तो हम यहाँ पर क्या करना है, हमें जिस क्लास की एक्सेल फाइल अपलोड करनी है, डाउन पहले हम डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड करनी है तो उस क्लास को हम सिलेक्ट कर लेंगे और जैसे हम क्लास सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर सर्च का ऑप्शन करेंगे, हमारे सामने ये इस तरीके से देखिए यहाँ पर ग्रीन पट्टी पर लिखा हुआ है, आप देख रहे हैं ये जी लिखा हुआ है कि डाउनलोड एक्सेल फॉर्मेट। जी हाँ, आप यहाँ से वो एक्सेल फाइल डाउनलोड कर लेंगे। जी हाँ, जब एक्सेल फाइल डाउनलोड हो जाएगी, हो सकता है कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एक्सेल फाइल डाउनलोड हो जाती है लेकिन ओपन नहीं होती है, तो आप इस पर भी क्लिक कर सकते हैं। इस पर क्लिक करने पे ये होगा कि आपके सामने अभी आगे हम बताएंगे कैसे आप इसमें बिना एक्सेल फाइल डाउनलोड करे भी अपना डाटा भर सकते हैं। तो जो सबसे पहले देखिए इसमें निर्देश जो लिखे हुए हैं उनको हम पढ़ लेते हैं। सबसे पहला है कि बैंक के खाते के लिए छात्र छात्रा के माता पिता अभिभावक की ही जानकारी दें तथा खाता धारक का मोबाइल नंबर देना अनिवार्य है। दूसरी बात ध्यान रहे, एक्सेल शीट डाउनलोड होने के उपरांत नाम, पिता का नाम, एसआर नंबर, जन्म तिथि यदि गलत है तो सही करके एक्सेल शीट अपलोड कर सकते हैं। जी हाँ, पहले ऐसा ऑप्शन नहीं था कि अगर आप कोई भी करेक्शन करते थे तो वो एक्सेल फाइल आपकी अपलोड नहीं होती थी, लेकिन अब इसमें बहुत अच्छा कर दिया है कि वो एक्सेल फाइल भी अपलोड हो जाएगी जिसमें यदि आप कोई करेक्शन करते हैं, और वो भी ये करेक्शन जो इसमें दिए हुए हैं कि पिता का नाम, एसआर नंबर, जन्म तिथि।
चौथा प्रश्न है, चौथा जो निर्देश है वो है कि ध्यान रहे, यदि छात्र छात्रा का आधार संख्या नहीं है तो आधार की उपस्थिति के प्रकार के कॉलम में एक भरें। यदि खाता धारक का आधार संख्या नहीं है तो दो भरें, यानी खाता संख्या उपस्थिति है तो एक है, नहीं है तो दो है। यदि भरे अथवा दोनों का आधार संख्या नहीं है, जी हाँ, यानी पेरेंट्स का भी नहीं हो बच्चे का भी नहीं है तो तीन भरें। यदि दोनों की संख्या उपस्थित है तो कॉलम चार भरें। जी हाँ, चार नंबर, जैसे अगर देखिए दोनों बातें इसमें कही गई हैं, यदि छात्र छात्रा का आधार नहीं है तो आधार की उपस्थिति के प्रकार कॉलम में एक भरेंगे, खाता धारक का आधार नहीं है तो दो भरेंगे, दोनों के आधार नहीं है तो तीन भरेंगे, यदि दोनों के आधार उपस्थित हैं तो चार भरेंगे। अगला पॉइंट है, ध्यान रहे छात्र छात्रा के खाता धारक के साथ संबंध के कॉलम में पिता होने पर एक, माता के नाम होने पर, माता के होने पर दो और संरक्षक है तो तीन भरेंगे, अन्य के लिए चार भरेंगे। ध्यान रहे यदि खाता धारक की जानकारी नहीं है तो वर्तमान में छात्र छात्रा की जानकारी के कॉलम में नो या यस भर सकते हैं। ध्यान रहे एक ही माता पिता के एक से अधिक बच्चे हैं तो एक ही परिसर परिवार के छात्र छात्रा हाँ या नहीं के कॉलम में यस भरें अथवा नो भरें। ये आपको निर्देश दिए गए हैं तो हम कैसे क्या करेंगे, यहाँ पर एक डाउनलोड कर लेंगे एक्सेल फाइल, और जैसे ही हम एक्सेल फाइल डाउनलोड करेंगे तो आप ध्यान रखिएगा ये आपको सारे कॉलम भरे मिलेंगे। यहाँ तक कहाँ तक लिखेंगे, यहाँ पर सब फादर्स मदर नेम तक आपको सब भरे हुए मिलेंगे, इसमें कुछ भी आपको नहीं भरना है। अगर गलत है तो आपको केवल करेक्शन करना है। आपको कॉलम कौन से भरने हैं, आपको एड्रेस का कॉलम भरना है नंबर एक, पिन कोड भरना है, बैंक भरना है, अकाउंट होल्डर नेम भरना है, अकाउंट नंबर भरना है, मोबाइल नंबर भरना है, सेम फैमिली मेंबर है तो ये यहाँ पर यस नो करना है, आधार उपस्थित कि जैसा बताया था कि आधार है या नहीं है, दोनों के हैं तो यहाँ पर वो भरना है। प्रेजेंट टाइम इस बच्चा उपस्थित है या यस नो, ये केवल उस टाइम की बात है जब बच्चा यानी वही अगस्त अप्रैल से अगस्त तक कि जो हम जिस अवधि का डाटा ये जो भर रहे हैं उस अवधि पर बच्चा है या नहीं, तो यस नो यहाँ पर भरेंगे।
जो अकाउंट होल्डर है उसके साथ बच्चे का क्या रिलेशन है वो भरेंगे। यहाँ पर जो रुपीस जो बांटे गए थे, धनराशि दी गई, उसको हम लिखेंगे। चावल कितने थे और गेहूं कितने थे। जी हाँ, ये तेरह कॉलम आपको भरने हैं। जी हाँ, ये ध्यान रखिएगा, बहुत आराम से इसको एक्सेल शीट पे भरिएगा। जो ऊपर जो फॉर्मेट है इसमें क्यों भी आपको और ये सारे कॉलम जो है आपको इंग्लिश में फीड करने होंगे। हिंदी की फीडिंग में ये फाइल अपलोड नहीं हो सकेगी, इसलिए जो भी आप डाटा भरेंगे वो पूरा आप इंग्लिश में ही भरें। जब आपकी एक्सेल फाइल आपने डाटा सेव कर दिया, फाइल कर दिया, तो जब ये सेव हो जाएगी तो आप देखेंगे इसको अपलोड आप कैसे करेंगे। पहले आपने डाउनलोड किया है, इसमें डाटा भर लिया आपने, अब इसको हम अपलोड करेंगे। अपलोड करने के लिए जी हाँ, जैसा यहाँ पर ऑप्शन था, ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर तो डाउनलोड का ऑप्शन था, तो यहीं पर वापस हम देख रहे हैं यहाँ पर देखिए ये रहा अपलोड एक्सेल। जी हाँ, यहाँ पर हम चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे और जैसे ही चूज़ फाइल पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल में कर रहे हैं या लैपटॉप में, मोबाइल कंप्यूटर में, तो कहाँ पर वो फाइल सेव है उस जगह से हम इस फाइल को यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। और जैसे ही हम यहाँ पर फाइल सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पर इस तरीके का सारा डाटा हमारा आ जाएगा, सारे लिखे हुए आ जाएंगे। यहाँ पर हम टिक करेंगे, यहाँ पर हम टिक करेंगे और यहाँ पर फिनिश्ड पे क्लिक करते ही हमारी फाइल वो अपलोड हो जाएगी। मान लीजिए अगर आपकी फाइल एक्सेल फाइल जो है डाउनलोड ही नहीं हो रही है, डाउनलोड हो रही तो खुल नहीं रही है, तो जैसा मैंने बताया था कि मैनुअली, जी हाँ, आप इसको मैनुअली भी भर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आप इस जो 45 जो संख्या दे रखी, जो बचे हुए बच, जो बच्चे हैं, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्लिक करते ही आपके सामने वही विंडो इस टाइप से आ जाएगी और वो सब खाली खाली होगी। ये देखिए आप खाली खाली देख रहे हैं, ये सब खाली खाली। तो यहाँ पर आप डायरेक्ट जो हम एक्सेल फॉर्मेट में वो भर रहे थे डिटेल, उस डिटेल को हम यहाँ पर भी डायरेक्ट भर सकते हैं। एक एक बच्चे की डिटेल हम भरते जाएंगे और लास्ट में हम यहाँ पर टिक करेंगे और प्रोसीड कर देंगे, तो भी हमारा डाटा सुरक्षित हो जाएगा। वो आप देख सकते हैं किसमें बेहतर रहेगा। बेहतर ये रहेगा कि आप आराम से एक्सेल फाइल जो है डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि इसमें नेट की ज़रूरत पड़ेगी का कंटिन्यू आपको सीधे उस समय क्या होगा, एक्सेल फाइल डाउनलोड कर ली आपने, एक्सेल फॉर्मेट भर लिया और सीधे अपलोड कर दी एक्सेल फाइल।
और अपलोड करने में कोई दिक्कत नहीं है, अगर आपका डाटा सही भरा हुआ तो अपलोड हो जाएगा बहुत ईजिली। तो आपने देखा किस तरीके से आप अपनी ये फाइल अपलोड कर सकते हैं। ये जो हमें दिया गया है प्रेरणा पोर्टल पर एक्सेल फाइल अपलोड करने के लिए, इसी तरीके से हम अपलोड कर सकते हैं। तो साथियों आपका बहुत बहुत धन्यवाद, thank you जो आपने हमारे इस वीडियो को पूरा देखा। और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे किस तरीके से हम फाइल अपलोड करेंगे। लेकिन फिर भी अगर कोई आपका कोई इशू है, कोई प्रॉब्लम है, तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। हमारा पूरा प्रयास रहेगा कि आपकी इस प्रत्येक समस्या को दूर किया जा सके हमारे चैनल के माध्यम से। तो साथियों हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इस वीडियो को अपने और साथियों में भी शेयर कीजिएगा, जिससे वो जल्द से जल्द इस एक्सेल फॉर्मेट को अपलोड कर सके प्रेरणा पोर्टल पर। नमस्कार।